Hi everyone, welcome back to my YouTube channel natural beauty DIY. Friends, आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे टिप्स लेके आई हूँ, कुछ ऐसी ट्रिक्स लेके आई हूँ जिन्हें अगर आप रेगुलर बेसिस पे यूज़ करते हैं तो आप अपनी बहुत सी प्रॉब्लम्स को अपने आप ही सॉल्व कर सकते हैं, अपनी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। जैसे हम बीमार होते हैं, दवाइयाँ खाना स्टार्ट कर देते हैं और अपने आप को ठीक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन अगर बीमार होने से पहले ही हम कुछ ऐसे प्रिकॉशंस लें या कुछ ऐसी आदतें बना लें जिससे कि हमारे जो बीमार होने की संभावना है वो कम हो जाए, तो I think ज़्यादा बेटर है। तो चलिए बात करते हैं आज की टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में। फ्रेंड्स, आज की एक मेन और कॉमन प्रॉब्लम है पिंपल्स। ये हर किसी को एक एज पे आने के बाद फेस करने ही पड़ते हैं और जब ये हमारे फेस पे या हमारे किसी भी बॉडी पार्ट पे होते हैं तो हमारा जो अपीयरेंस है वो अच्छा नहीं दिखता है और हर कोई चाहता है कि वो पिंपल फ्री स्किन पाए, एकदम क्लियर स्किन पाए, लेकिन उसके लिए वो बहुत कुछ ट्राई भी करता है, पर बहुत बार हमें फ़ायदा मिलता है, बहुत बार नहीं भी मिलता। लेकिन आज मैं एक ऐसा नुस्खा, एक ऐसी टिप आपके लिए लेके आई हूँ जिसे अगर आप अपनाते हैं तो आपके पिंपल की प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। अगर आप इस नुस्खे को फॉलो करते हैं तो आपको इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं सहन करना पड़ता। आपको कुछ भी खाना नहीं है, कुछ भी स्किन पे लगाना नहीं है। आपको क्या करना है, आपको लेना है नीम ऑयल। जो नीम ऑयल होता है वो उसमें नीम के गुण होते हैं और वो हमारी स्किन को, हमारे फेस को, हमारे अपीयरेंस को काफ़ी क्लियर कर देता है और हमारा जो लुक है वो काफ़ी अच्छा आता है। तो आपको क्या करना है, नीम ऑयल की कुछ बूंदें लेनी है और सोने से पहले अपनी नाभि पे, अपनी जो नाभि है उस पर अप्लाई करनी है और उसको रात भर ऐसे ही रहने देना है। अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो आपको मिलती है पिंपल फ्री स्किन। तो चलिए फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं टिप नंबर टू की। फ्रेंड्स, क्या आपकी स्किन भी डल और बेजान हो गई है? तो आज मैं आपके लिए ये टिप लेके आई हूँ। अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो आप भी पा सकते हैं ग्लोइंग स्किन। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको लेना है बादाम ऑयल। जी हाँ, बादाम का तेल आपको लेना है और उसकी कुछ बूंदें रात को सोने से पहले अपनी नाभि पे अप्लाई करनी है। इससे आपको मिलने वाली है ग्लोइंग स्किन। तो चलिए फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट टिप के बारे में। ये जो टिप है ये है आपकी सॉफ्ट स्किन के लिए। अगर आप चाहते हैं सॉफ्ट स्किन तो आपको क्या करना है, आपको सोने से पहले थोड़ा सा घी लेना है, वो ही घी जो हम घरों में यूज़ करते हैं, देसी घी आपको लेना है और अपनी नाभि पे अप्लाई करना है और रात भर ऐसे ही रहने देना है। अगर आप डेली अपनी नाभि पे देसी घी अप्लाई करते हैं तो आपकी स्किन सॉफ्ट हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं फोर्थ वन टिप के बारे में। ये है हमारे लिप्स की सुंदरता के लिए। अगर आपके होंठ फटते हैं, ड्राई हैं और पिंक नहीं है तो आपको क्या करना है, सोने से पहले अपनी नाभि में मस्टर्ड ऑयल अप्लाई करना है। इससे आपके जो लिप्स हैं वो फटेंगे नहीं और अगर फटेंगे नहीं तो आपके लिप्स सुंदर दिखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं नेक्स्ट टिप की। नेक्स्ट टिप है हमारी स्पॉटलेस स्किन के लिए अगर आपकी स्किन में दाग धब्बे हैं और आप चाहते हैं अपनी स्किन को स्पॉटलेस बनाना, तो आपको क्या करना है, आपको लेना है लेमन ऑयल। जी हाँ, लेमन ऑयल, और इसकी कुछ बूंदें अपनी नाभि पे रात को सोने से पहले अप्लाई करनी है। अगर आप ऐसा करते हैं तो धीरे धीरे आपकी स्किन के जो दाग धब्बे हैं वो दूर हो जाएंगे। वैसे भी हम लेमन से हमारे फेस को क्लीन करते हैं, ये क्लींजिंग का काम करता है, ये ब्लीचिंग का काम करता है और हमारी स्किन क्लियर होती है। और अगर हम इसे नाभि पे अप्लाई करेंगे तो सेम रिजल्ट हमें मिलने वाले हैं और इन सब का कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होने वाला है। तो फ्रेंड्स, अब बारी है लास्ट टिप की। ये जो लास्ट टिप है ये हम सब के लिए है, जो भी लेडीज़ हैं, जो भी वुमेंस हैं, उनको पीरियड्स के क्रैम्प से गुजरना ही पड़ता है। किसी किसी को तो बहुत ज़्यादा होते हैं, किसी को कम होते हैं, लेकिन हर किसी को पीरियड्स में प्रॉब्लम होती है। तो आप ऐसे में क्या कर सकते हैं, आपको लेना है एक कॉटन, और कॉटन को क्या करना है, ब्रांडी में डिप करना है। ब्रांडी में आप डिप करके उस कॉटन को अपनी नाभि पे रख लीजिए और ऐसा करने से आपके जो पीरियड्स के क्रैम्प हैं उसमें आपको काफ़ी रिलीफ मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने बिना कुछ स्किन पे अप्लाई किए, बिना कॉस्मेटिक के, ओनली ऑयल से अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने के लिए आपको बताया है कि कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं और इसके सच में काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। आप इसको यूज कीजिए, इनका रिजल्ट जो है थोड़ा धीरे मिलता है लेकिन काफ़ी अच्छा मिलता है और लॉन्ग लास्टिंग होता है, आपको काफ़ी लंबे समय तक इसके रिजल्ट्स मिलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो, ये थी मेरी आज की टिप। आई होप आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं अपनी अगले वीडियो में। Till then bye bye.